इस वीडियो में हम लोग Permutations and Combinations के उन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो bpsc एग्जाम में पूछे गए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, पहले आप इसको खुद से ट्राई कर लीजिए। वैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको दो बेसिक इन्फॉर्मेशन पता होना चाहिए, एक npr का formula और दूसरा Factorial का बेसिक क्या होता है। अगर आपको पता है तो आप डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं, मैं थोड़ा सा आपको बता भी देता हूँ यहाँ। वैसे इसको डिटेल में जानने के लिए हमारे playlist में जाके आप डिटेल वीडियो देख सकते हैं, Factorial का भी और Combination का भी बेसिक वाला वीडियो, और मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे दूंगा। npr का formula होता है n factorial divided by n minus r factorial into r factorial. और Factorial का मतलब क्या होता है, सिक्स Factorial का मतलब six into five into four into three into two into one. अब आप इसको six into five four three two one, इसको फाइव Factorial भी बोल सकते हैं, या six into five into four, उसके बाद मन हुआ इन तीनों को मर्ज कर दिए तो इंटू थ्री Factorial. अब इस क्वेश्चन पे आते हैं। गिवन इंफॉर्मेशन है two n C three divided by n C two is equal to forty four by three. तो पहले हम लोग इसको सिंप्लीफाई करते हैं। टू एन सी थ्री का क्या formula होगा, एन Factorial, तो एन के जगह पे टू एन है तो two n factorial divided by n minus r, तो two n minus three factorial into r factorial. उसके नीचे एन सी टू तो n factorial divided by n minus two factorial into two factorial. पहले इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। Two n factorial divided by two n minus three factorial into three factorial multiplied by, ये न्यूमरेटर में चला जाएगा और ये डिनोमिनेटर में चला जाएगा, तो n minus two factorial into two factorial divided by n factorial. अब टू एन Factorial जो यहाँ पे लिखा हुआ है इसको हम लोग लिख सकते हैं two n into two n minus one into two n minus two into two n minus three factorial, क्योंकि नीचे जो two n minus three factorial है उससे ये कैंसिल हो जाएगा। और जो आपके पास थ्री Factorial यहाँ पे लिखा हुआ है उसको आप थ्री इंटू टू Factorial लिख सकते हैं। अब यहाँ n minus two factorial वैसे ही रहने दिया, टू Factorial वैसे ही रहने दिया, डिनोमिनेटर में जो n factorial है उसको n, n minus one और into n minus two factorial कर दिया। अब ये इससे कैंसिल हो गया, टू Factorial टू Factorial से कैंसिल हो गया, n minus two factorial n minus two factorial से कैंसिल हो गया, यहाँ जो n है वो यहाँ वाले n से कैंसिल हो गया। अब क्या बचा, two into two n minus one, और ये जो टू एन माइनस टू है इसमें से आप अगर टू कॉमन ले लें तो two into n minus one यहाँ पर बच जाएगा। और डिनोमिनेटर में अपने पास क्या क्या है, एक तो थ्री है और एक एन माइनस वन है।
N minus one n minus one cancel हो गया, टू इंटू टू फोर, और फोर को अगर टू एन माइनस वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो हो जाएगा एट एन माइनस फोर और डिनोमिनेटर में थ्री है। अब अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इसका वैल्यू क्या है, फोर्टी फोर बाई थ्री। तो अब इसको हम eight nine minus, according to the question eight n minus four divided by three is equal to forty four by three, three three cancel हो गया, एट एन माइनस फोर का वैल्यू फोर्टी फोर, तो यहाँ से एन का वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे, eight n equals to forty four plus four forty eight, तो एन का वैल्यू आ गया forty eight by eight that is six. तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया सिक्स। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है कि अपने पास ट्वेल्व आइडेंटिकल पेन्स हैं। पहले आप चाहें तो इसको खुद से ट्राई कर लें। ट्वेल्व आइडेंटिकल पेन्स हैं, ये हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है टू स्टूडेंट्स के बीच में, दो स्टूडेंट के बीच में। तो मान लिया कि स्टूडेंट्स जो हैं ए और बी हैं। कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है कि each student is to get at least two pen, दो दो पेन दोनों को कम से कम मिलना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि ट्वेल्व पेन में से दो दो पेन दोनों को दे दिया, दो पेन इसको दे दिया, दो पेन इसको दे दिया। इसका कितना तरीका होगा? एक ही तरीका होगा, क्योंकि पेन्स आइडेंटिकल है, सारे पेन एक जैसे ही हैं। तो दो पेन ए को, दो पेन बी को देने का तरीका एक ही ऐसा तरीका होगा। अब बचे हमारे पास कितने पेन्स? एट पेन्स अपने पास बचे हुए हैं, वो भी ए और बी में ही डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो इसको हम कैसे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं? ए को हमने जीरो दे दिया, बी को आठ का आठ पेन दे दिया, या फिर ए को वन पेन दिया, बी को सेवन दिया, इसको टू दिया, इसको सिक्स दिया, या फिर थ्री फाइव या फिर फोर फोर पेन दे दिया, फाइव थ्री दे दिया, सिक्स टू दे दिया, सेवन वन दे दिया, या फिर एट का एट पेन ए को और जीरो पेन बी को। तो टोटल यहाँ कितने केसेस बन रहे हैं, टोटल कितना तरीका हो सकता है? नाइन वेज हो रहे हैं। तो टोटल अपने पास ट्वेल्व पेन, उसमें से पहले दो दो पेन दिया, उसका एक तरीका, एंड उसके साथ साथ हमें ये एट पेन भी डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। तो एंड का सेंस है तो वन इंटू यहाँ पे नाइन वेज, तो one into nine, total nine ways हो गया। टोटल नौ तरीके से ये काम हो सकता है। एंड के सेंस में हम मल्टीप्लाई करते हैं। एंड का सेंस क्यों है? क्योंकि हमें टोटल ट्वेल्व आइडेंटिकल पेन्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो पहले दो दो दिया, उसका एक तरीका, इसके साथ साथ एंड हमें ये एट पेन भी डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो एट पेन डिस्ट्रीब्यूट करने का नाइन वेज, तो one way into nine ways is equal to nine ways. वैसे इस क्वेश्चन का हमने एक डायरेक्ट रिजल्ट भी पढ़ा हुआ है।
उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर आप playlist में जाकर देख सकते हैं। वो डायरेक्ट रिजल्ट क्या है, उसमें ये बोला गया है कि जब भी n आइडेंटिकल चीज़ें आपके पास हो और वो आपको डिस्ट्रीब्यूट करना हो r पर्सन्स के बीच में, तो उसके तरीके का डायरेक्ट formula होता है n plus r minus one C r minus one. ये डायरेक्ट formula है उसका। तो इसमें क्या हुआ कि स्टार्टिंग में तो आप दो दो पेन ए और बी को दे रहे हैं, उसका एक तरीका है, ये तो अलग से है ही। और जो आपका एट पेन डिस्ट्रीब्यूट करने का आपने नाइन वेज फाइंड आउट किया है, इस चीज़ को आप डायरेक्टली कर सकते हैं। एट पेन जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करना है तो n इक्वल्स टू एट, कितने लोगों में करना है, दो लोगों में, तो r is equal to two. तो n plus r minus one का क्या वैल्यू हो गया, eight plus two minus one तो नाइन, और r माइनस वन का वैल्यू हो गया टू माइनस वन वन। तो n plus r minus one C r minus one, तो n plus r minus one के जगह पे nine, C r minus one के जगह पे वन, तो इसका नंबर ऑफ वेज हो गया आपका nine C one. Nine C one का वैल्यू क्या होता है, नाइन। आप formula से भी इवेल्युएट कर सकते हैं या डायरेक्टली भी नौ में से एक सेलेक्ट करना, नौ तरीका। Nine C one is equal to nine. अब वन वे था कि ट्वेल्व आइडेंटिकल पेन में से दो दो ए और बी को दे दिया, एक तरीका वो, और ये आठ पेन डिस्ट्रीब्यूट करने का तरीका नाइन, तो one way into nine ways, तो टोटल नंबर ऑफ वेज क्या हो जाएगा, one into nine, one into nine is equal to nine. तो यहाँ से भी आप आंसर ला सकते हैं, ये डायरेक्ट रिजल्ट भी इंपॉर्टेंट है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि how many times the digit nine occurs in the numbers from one hundred to nine ninety nine. सौ से लेके नाइन नाइन्टी नाइन तक अगर आप लिखते हैं तो कितने बार नौ लिखेंगे। तो इस क्वेश्चन को हम पहले करते हैं कि सौ से लेके नाइन नाइन्टी नाइन मतलब थ्री डिजिट नंबर, ठीक है। तो इसमें हम पहले काउंट करते हैं कि जब नाइन यूनिट्स प्लेस पे हो, नाइन को यहाँ पे फिक्स कर दिया, तो यहाँ पे नाइन पुट किया मतलब एक ही तरीका है, नाइन को यहाँ फिक्स कर दिया। अब उसके साथ साथ यहाँ पे हम कितने तरीके से डिजिट को पुट कर सकते हैं, यहाँ पे हम नाइन वेज में डिजिट को पुट कर सकते हैं। यहाँ वन से लेके नाइन तक का कोई भी डिजिट आप पुट कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। सिर्फ हम यहाँ पे जीरो नहीं पुट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ अगर हम जीरो पुट कर दिए जीरो टू नाइन, तो ये थ्री डिजिट नंबर बचा ही नहीं, ये सौ से नौ नौ सौ निन्यानवे के बीच का नंबर नहीं हुआ। इसीलिए पहले वाले प्लेस पे हम सिर्फ जीरो पुट नहीं कर सकते हैं, वन से लेके नाइन तक का कोई भी नंबर पुट कर सकते हैं, तो नौ तरीका। यहाँ पे हम जीरो भी पुट कर सकते हैं, तो जीरो से लेके नाइन का कोई नंबर यहाँ पुट कर सकते हैं। जीरो से लेके नाइन तक में टोटल कितने डिजिट होते हैं, दस डिजिट होते हैं। तो अब देखो कितना तरीका हो गया, नाइन वेज, टेन वेज और वन वे, तो nine into ten into one, तो यहाँ से फर्स्ट केस में अपने पास नाइन्टी वेज आ गया, मतलब नाइन्टी बार ऐसा होगा कि नाइन यूनिट्स प्लेस पे है, इकाई अंक पे है। अब दूसरे केस में हम लोग ले लेते हैं कि नाइन को हम दहाई अंक पे शिफ्ट कर देते हैं, टेंस प्लेस पे। तो यहाँ को, यहाँ पर नाइन को फिक्स कर दिया, मतलब यहाँ एक ही तरीका नाइन फिल करना है। अब पहले वाले प्लेस में फिर से नौ तरीका, वन से नाइन के बीच का कोई भी डिजिट हम यहाँ पुट कर सकते हैं, सिर्फ जीरो नहीं पुट कर सकते। और यहाँ पर हम वन से लेके नाइन भी पुट कर सकते हैं और जीरो भी पुट कर सकते हैं। तो जीरो से नाइन का कोई नंबर, मतलब दस तरीका, जीरो से लेके नाइन तक में टोटल दस पॉसिबिलिटी है। तो अब यहाँ से कितने वेज आ गए, nine into one into ten, तो यहाँ से भी नाइन्टी वेज आ गए। अब हमारा थर्ड केस होगा कि हम नाइन को हंड्रेड्स प्लेस पे फिक्स कर दें, सबसे पहले वाले पे हम नाइन को फिक्स कर दें। तो यहाँ पर नाइन को फिक्स कर दिया, तो यहाँ एक ही तरीका नाइन को फिक्स करने का। उसके बाद यहाँ पर हम जीरो से लेके नाइन का कोई भी डिजिट यूज कर सकते हैं, मतलब दस तरीका। सेकेंड प्लेस पे जीरो रहने से कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, जैसे टू जीरो नाइन ये स्टिल थ्री डिजिट नंबर है, तो जीरो का सिर्फ प्रॉब्लम है कि फर्स्ट डिजिट पे जीरो नहीं आ सकता है क्योंकि उससे नंबर थ्री डिजिट का नहीं बचेगा। वैसे ही थर्ड प्लेस पे भी हम जीरो से नाइन के बीच का कोई भी डिजिट यूज कर सकते हैं। तो टोटल तरीका हो गया one into ten into ten, तो one into ten into ten का वैल्यू हो गया वन हंड्रेड। तो टोटल जो अपना है वो क्या हो गया नाइन्टी। टोटल नंबर कितने बार नाइन हमें लिखना पड़ेगा, ninety time plus ninety time plus one hundred time. तो ये आंसर आ जाएगा टू एट्टी बार ऐसा होगा जब हम नाइन को लिखेंगे। कहाँ, कब, जब सौ से लेके नौ सौ निन्यानवे तक अगर हम लिख रहे हैं तो कितने बार लिखेंगे, टू एट्टी टाइम्स। तो आंसर इसका आ गया टू एट्टी। वैसे इस क्वेश्चन का भी मैंने एक डायरेक्ट रिजल्ट आपको बताया हुआ है, अगर आपको वो याद है तो वो क्वेश्चन, ये क्वेश्चन और भी आसानी से आपसे सॉल्व हो जाएगा। वो भी आप पुराने वीडियोस में देख सकते हैं, मैं लिंक भी दे दूंगा। वो डायरेक्ट रिजल्ट हमारा है कि अगर हम वन से लेके वन हंड्रेड तक कहीं भी लिखते हैं तो उसमें जीरो हम ग्यारह बार लिखते हैं, इलेवन टाइम्स जीरो आता है। वन हम लिखते हैं ट्वेंटी वन टाइम्स, और टू से लेके नाइन तक का अगर कोई भी डिजिट मैं पूछूं तो टू से लेके नाइन तक का डिजिट जो है वो ट्वेंटी टाइम्स आता है। ये आप डायरेक्टली, अ, याद कर सकते हैं। वैसे ही एक से लेके अगर एक हज़ार तक की बात करें, वन से लेके वन थाउजेंड तक, तो जीरो है वन हंड्रेड इलेवन टाइम्स आता है, एक सौ ग्यारह बार आप जीरो लिखते हैं। वन को लिखते हैं थ्री हंड्रेड एंड वन टाइम्स, और टू से लेके नाइन तक के किसी भी डिजिट के बारे में अगर हम बात करें तो वो हम लिखते हैं थ्री हंड्रेड टाइम्स। तो देखिए इस रिजल्ट को यूज़ करके भी हम इस क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। यहाँ हमसे पूछा गया है कि हंड्रेड से लेके नाइन नाइन्टी नाइन तक लिखना है, कितने बार नाइन आएगा। तो वन से लेके वन थाउजेंड के बीच में नाइन आता है थ्री हंड्रेड बार। इसका मतलब वन से लेके नाइन नाइन्टी तक, तक में भी थ्री हंड्रेड बार ही आएगा, क्योंकि वन थाउजेंड लिखने में उसमें तो कोई नाइन है नहीं। तो वन से वन थाउजेंड में अगर थ्री हंड्रेड टाइम्स हम नाइन लिखते हैं तो वन से लेके नाइन नाइन्टी नाइन तक में भी थ्री हंड्रेड टाइम्स ही रहेगा हमारा नाइन।
वैसे ही एक से लेके सौ तक में हम कितने बार नाइन लिखते हैं? ट्वेंटी टाइम्स। तो अगर एक से लेके निन्यानवे तक में मैं पूछूं तो वो भी ट्वेंटी टाइम्स ही आएगा, क्योंकि निन्यानवे के बाद तो सिर्फ वन हंड्रेड लिखना है, उसमें तो कोई नाइन यूज हो नहीं रहा है। तो अब इस चीज़ को देखिए कि वन से लेके नाइन नाइन्टी नाइन तक में आप थ्री हंड्रेड बार लिखते हैं नाइन, और वन से लेके नाइन्टी नाइन तक में आप ट्वेंटी टाइम्स लिखते हैं। तो अगर वन से लेके नाइन नाइन्टी नाइन में से मैं वन से लेके नाइन्टी नाइन तक वाला हटा दूं तो क्या बच जाएगा? हंड्रेड से लेके नाइन नाइन्टी नाइन वाला बच जाएगा। तो थ्री हंड्रेड में से अगर मैं ट्वेंटी सब्ट्रैक्ट कर दूं तो टू एट्टी आपका डायरेक्ट आंसर हो गया, क्योंकि वन से लेके नाइन नाइन्टी नाइन तक में तीन सौ बार आता है नाइन, और एक से लेके निन्यानवे तक में ट्वेंटी बार आता है, तो उसको हमने हटा दिया तो बच गया हंड्रेड से लेके नाइन नाइन्टी नाइन तक में टू एट्टी टाइम्स नाइन यूज होगा। तो अगर आपको ये रिजल्ट डायरेक्टली याद है तब तो इतना आपको सोचना ही नहीं है, डायरेक्टली थ्री हंड्रेड में से आप ट्वेंटी सब्ट्रैक्ट कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, थैंक यू।